अब यहां गले की कटिंग कर लेते हैं तो गला जो है जितना गला आपका होगा उसमें आपको आदा इंच प्लस करना है जैसे 6 इंच होगा तो आपको 6 इंच लेना है 7 इंच होगा तो आपको 7.5 इंच लेना है जितना भी आपका गला होगा गले की लेन्थ होगी उसमें आपको आदा इंच प्लस करना है तो यहाँ पे हमें 7 इंच तैयार गला चाहिए तो हम 7.5 इंच लेते हैं यहां पर 3 इंच पर एक मार्किंग करेंगे और उपर के साइड में भी एक मार्किंग कर लेते हैं यहां पर हम 3 इंच पर एक मार्किंग करेंगे हम गले की चौड़ा यह हमारी 3 इंच हम 3 इंच पर एक मार्किंग कर लेते हैं यहाँ पर भी हम 3 इंच पर एक मार्किंग करेंगे इस तरह से यहाँ पर हमने यह मार्किंग किया है अब जो गले की लेंथ होगी जो गले की डिजाइन होगी वो आपको बनानी है अब यहाँ पर हमें जैसे पौण इंच उपर के साइड में लेना है और यहाँ पर हमें एक इंच पर एक मार्किंग करनी है जैसे यहाँ पर हम एक इंच लेंगे इस तरह से हमें इसको यह लेना है और यहाँ पर हम यह राउंड शिप देंगे इस तरह से हम round shape देते हैं और यहाँ पर हमें इस तरह से इसमें joint करेंगे अब बाहर के side से हमें पहले cutting करनी हैं जैसे आदा ही छोड़के जो हमने गले का shape दिया है उसी तरह से हम इसके cutting कर लेते हैं यहाँ पर हमें बाहर के सैट से इसको आदा इंच ओड़के इसकी कटिंग करनी है जிसे यहां पर translated 1.5 इंच पर किया है एक्ष्ट जो था उसको हमने पहले कट किया है यहाँ पे हमें बाहर के साड़ से जो आदा ही छमने लिया था उसको कट करना है आप चाहे तो इस तरह से भी कट कर सकते हैं नहीं तो सीधा आप कटिंग करऊंगे बाहर के साड़ से तो भी चलता है जैसे यहाँ पे आप राउन शेप दोगे तो भी यह बाहर की साइड की कटिंग चलती है लेकिन अभी यह जो है गले का शेप उसको हमें कट करना है जो गले का शेप हमने दिया है उसको हम इस तरह से कट कर लेते हैं अब जो गले का शेप हमने दिया था उसको कट कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पे हमने यह फ्रंट साइड की गले की कटिंग की है तो यह हमने कुरती के लिए कटिंग की है आप चाहे तो ब्लाउस के लिए भी यह बना सकते हैं तो यहाँ पे हमें जो ब्लाउस के लिए जब बनाएंगे तो हमें गले की लेंच ज्यादा लेनी पड़ेगी तो ये जो है फ्रंट साइड का जैसे 7-7,7 इंच पे आप गले की फ्रंट साइड की लेंच लेते हैं तो उतनी लेके मैंने गले की डिजाइन बना के आपको दिखाई है तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें अब ये जो पैटन मैंने बना के आपको काटशिक पेपर पे दिखाया है इसको आप कैनोस पेपर पे रखके इसकी कटिंग कर सकते हैं फिर हम कूरती के ऊपर ये गला तैयार कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने आप इसकी कटिंग करके दिखाई हैं